थायरोइट की टेस्ट को हम थायरोइट प्रोफाइल कहते हैं और इसमें तीन पैरामीटर्स होते हैं नमबर एक टी एसेच, नमबर दो टी थ्री और नमबर टी टी फॉर जिसमें इस हर्मोन का लेवल के बढ़ने को हम हाइपर थायरोइडिजन कहते हैं इस सुरत में मरीज को गर्मी ज्यादा लगती है और जिसम हर वक्त गर्म रहता है पसीने ज्यादा आते हैं, मोशन्स रहते हैं, गज़ा लेने के बावजूद वजन कम होता है दिल की दड़कन बढ़ती है और अक्सर महसूस होती है इसके इलावा महवारी में भी तब्दीलिया आती है और महवारी जल्द और ज्यादा दिन तक आती है जिसम में इस हार्मोन के लेवल के कम होने को हम हाई पो थायरोडिजम कहते है इसमें मरीज को सर्दी ज्यादा लगती है और जिसम ठंडा रहता है जल्द खुशक रहती है, कमज रहती है, गज़ा कम लेने के बावजूद वजन बढ़ता है दिल की धड़कन कम रहती है, महावारी में तबदील आती है और महावारी देर से और कम आती है हमारा थायरोड ग्लैंड दो कसम के थायरोड हार्मोन बनाता है नमबर एक टी-3 और नमबर दो टी-4 हमखुन में थायरोड हार्मोन की जिस में अगदार को चेक करते हैं उसे फ्री-T3 और फ्री-T4 कहा जाता है ती-4 इस हार्मोन की कम असर रखने वाली फॉर्म है और इसके जरिये से टी-3 बनता है जो इस हार्मोन की ज्यादा एक्टिव फॉर्म है इसके बराक्स टी-एस-एच जो के मुखफफ है थायरोड स्टुमिलेटिंग हार्मोन का ये टी-3 और टी-4 को कंट्रोल करता है और जिसम में थायरोड हार्मोन के बढ़ने के साथ घटा और हार्मोन के घटने के साथ बढ़ता है टी-एस-एच पैदाइस विले के चार दिन तक के बचों में एक अशारिया सिफर से उन्तालिस अशारिया सिफर तक नौर्मल तसवर किया जाता है बीस दिन से बीस हफ़ते तक के बचों में इसकी नौर्मल वैल्यू एक अशारिया साथ से 9.1 है जबके 20 साल तक की عमर के लोगों में 0.7 से 6.4 तक नौर्मल तसور किया जाता है 21 साल तक की उमर में इसकी normal value 0.4 से 4.2 तक हो सकती है जो 54 साल से ज़्यादा उमर के लोगों में 0.5 से 8.9 तक normal कहलाती है जबके free T3 hormone की normal value 2.3-4.1 तक normal है और आखर में free T4 की normal value 0.8-2.8 तक normal तस्वर की जाती है इस तमाम मालूमात के बाद हम कह सकते हैं कि अगर किसी का T3 या T4 बड़ा हुआ है और TSH कम है तो इसका मतलब यह है कि इसमें thyroid hormone बड़ा हुआ है या hyperthyroidism है और अगर इसी तरह किसी का T3 और T4 कम है तो यकिनां TSH बड़ा होगा और इसका मतलब यह है कि मरीज को हाइपो-thyroidism है दोनों सुर्तों में डॉक्टर से मश्वरा इंतहाई जरूरी है और डॉक्टर के मश्वरे के बाद ही अद्वियात का इस्तिमाल करना चाहिए ऐसे मरीज के जिन में यह हार्मोन कम होता है उनको अमोमन टैबलेट थायरॉक्सित तजवीज की जाती है और यह कितनी और कब इस्तिमाल करनी है यह आपका डॉक्टर आपकी रिपोर्ट को देखने के बाद तजवीज करेगा इसी तरहां ऐसे मरीज के जिन में यह हार्मोन ज्यादा होता है उनको अमोमन टैबलेट न्यूमर कजोल और टैबलेट डिराल तजवीज की जाती है और यह भी इस तरहां कितनी और कब इस्तिमाल करनी है यह आपका डॉक्टर आपकी रिपोर्ट को देखने के बाद ही तज इसी करेगा